अब देखते हैं कि ये जो filter circuit है ये क्या चीज़ होती है। देखो filter circuit, जो filter circuit है उसका काम ये है कि जो हमको रेक्टिफायर सर्किट से आउटपुट मिला था, कुछ इस टाइप का आउटपुट मिला था अभी, उसमें से एसी और डीसी को सेपरेट करने का काम कौन करेगा, filter circuit करेगा। इसमें क्या है, एसी भी है, है ना, प्लस क्या है, डीसी भी है, दोनों का मिक्सचर है। ये पॉजिटिव हाफ साइकिल है, लेकिन इसमें एसी और डीसी दोनों मिक्स है, ऐसा बोला जाएगा। तो इसको रेक्टिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, एक ये filter circuit यूज करेंगे, मतलब इसको प्योर डीसी में कन्वर्ट करना है। रेक्टिफायर ने अपना काम कर दिया, मान लो आपने full wave rectifier यूज़ किया, उसका आउटपुट कुछ इस टाइप का है। अब आपको क्या करना है, इसको डीसी में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक सर्किट बनाऊंगा। ये जो सर्किट है इसमें मैंने क्या लगा दिया, यहाँ पे एक कैपेसिटर कनेक्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, लोड रेजिस्टेंस, जिसके अक्रॉस आपको आउटपुट मिलेगा, जो भी मिलेगा उस जो आउटपुट मिलेगा उसको ग्राफ में प्लॉट कर देंगे बाद में, ठीक है। ये वाला वोल्टेज इनपुट में देंगे, इनपुट मतलब इन दोनों टर्मिनल्स के बीच में इसको इनपुट दिया जाएगा। फिर इससे आउटपुट क्या मिलेगा वो आपको ऑब्जर्व करना है। कैपेसिटर का जो इंपीडेंस होता है एसी के लिए, कैपेसिटर का जो इंपीडेंस मतलब जिसको कैपेसिटिव रिएक्टेंस बोलते हैं, उसका फॉर्मूला होता है, याद है क्या, one upon omega C. Capacitor का जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है, एसी को कितना रोक पाता है कोई कैपेसिटर, उसका फॉर्मूला क्या होता है, one upon omega C. Omega को क्या लिख सकते हो, two pi F into C, यानी कि एक्सी की जो वैल्यू है वो कैपेसिटेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। ये चीज़ समझ में आई क्या? और साथ में फ्रीक्वेंसी के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। इसको फ्रीक्वेंसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल लिख देते हैं, क्योंकि कैपेसिटेंस तो हम किसी भी कैपेसिटर का कांस्टेंट ही रखते हैं, फ्रीक्वेंसी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक चीज़ सोच के बतानी है आपको कि एसी की जो फ्रीक्वेंसी है, है ना, यहाँ पे जो कैपेसिटर लिया जाता है वो एक हाई कैपेसिटेंस का कैपेसिटर होता है, जिससे एक्सी की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा हो। एसी के लिए कुछ पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है, जैसे आप घर पे सप्लाई यूज़ करते हो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है फिफ्टी हर्ट्ज, लेकिन डीसी की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, तो डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो होने का मतलब डीसी टाइम के साथ में चेंज नहीं होता। तो डीसी के लिए कैपेसिटर का जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है वो कितना आएगा, तो फ्रीक्वेंसी जीरो पुट करोगे यहाँ पे फॉर्मूले के अंदर, तो एक्सी की वैल्यू क्या आएगी, डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो होती है इसलिए एक्सी की वैल्यू क्या होगी, इनफाइनाइट आएगी। तो डीसी के लिए एक चीज़ कंफर्म हो गई कि जो डीसी है उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होने की वजह से कैपेसिटिव रिएक्टेंस कितना रहेगा, इनफाइनाइट रहेगा। मतलब जो कैपेसिटर है वो डीसी का इनफाइनाइट अपोजिशन करेगा, मतलब डीसी को फ्लो ही नहीं होने देगा।
कैपेसिटर की प्रॉपर्टी क्या होती है कि कैपेसिटर में से सिर्फ एसी पास हो सकता है, डीसी इसमें से पास नहीं होता। क्यों नहीं पास होता? क्योंकि डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो होने की वजह से जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है वो इनफाइनाइट होता है, और इनफाइनाइट कैपेसिटिव रिएक्टेंस का मतलब है जो कैपेसिटर है वो डीसी के लिए इनफाइनाइट रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, एक तरह से उसको पास ही नहीं होने देगा, तो उसको किसी दूसरे रास्ते से पास होना पड़ेगा। अब यहाँ पे जो इनपुट दिया है वो कैसा है, एसी प्लस डीसी है। यहाँ पे जो इनपुट दिया है वो कैसा है, एसी प्लस डीसी। यहाँ से जो कैपेसिटर कनेक्टेड है, यहाँ पे जो कैपेसिटर कनेक्टेड है उसमें से जब ये दोनों पास होने की कोशिश करेंगे तो इसमें से कौन पास हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ एसी पास हो सकता है। डीसी को तो ये पास ही नहीं होने देता। भाई कैपेसिटर की प्रॉपर्टी क्या है कि वो डीसी को पास नहीं होने देगा, तो क्या कैपेसिटर से डीसी पास होगा? नहीं। तो डीसी कहाँ से पास होगा? तो इसके लिए दूसरा रास्ता है, फिर ये डीसी इधर चला जाएगा, भाई इधर से ब्लॉक हो गया, ये इधर से जा ही नहीं सकता डीसी, तो इधर से जाएगा। मतलब इस रेजिस्टेंस में से कौन सा करंट पास हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ डीसी करंट पास हो रहा है। जो इनपुट वोल्टेज है या इनपुट करंट है उसमें एसी और डीसी दोनों मिक्स थे, लेकिन इसमें से कौन पास हुआ, सिर्फ एसी। डीसी को इसने पास नहीं होने दिया, तो डीसी के लिए कोई दूसरा रास्ता होगा, उससे ये पास होगा, तो डीसी इसमें से निकल जाएगा। और जब डीसी इसमें से पास हो रहा होगा तो इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस आपको आउटपुट कैसा मिलेगा, डीसी के अकॉर्डिंग कुछ इस टाइप का से मिलेगा। एग्जैक्ट ये इस टाइप का भी नहीं होता, वैसे थोड़ा सा फ्लक्चुएशन अभी भी रहेगा थोड़ा। अगर मैं ये तो आइडियल मैंने ग्राफ बना दिया, थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे ये ग्राफ होता है थोड़ा बहुत, ठीक है। इसको आगे और रेक्टिफाई करना पड़ता है, मतलब इसको और प्रॉपर करने के लिए, वोल्टेज को एकदम कांस्टेंट बनाने के लिए हम एक और, अ, सर्किट यूज करते हैं जिसमें हम zener diode को यूज करते हैं। तो इस तरीके से ऑलमोस्ट डीसी मिल जाएगा, है ना। अप्रोक्सीमेटली ये कैसा है, डीसी के जैसा है। हंड्रेड परसेंट डीसी तो नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट डीसी जैसा आउटपुट मिल रहा होगा। थोड़ी बहुत एसी इधर से पास हो जाती है इसकी वजह से, है ना। देखो डीसी को ये जो कैपेसिटर है ये जीरो पास होने देगा, तो इसमें से तो बिल्कुल ही डीसी पास नहीं होगी, सारी की सारी जो डायरेक्ट करंट है वो इसमें से पास होगा। लेकिन एसी का कुछ पार्ट इसमें से भी पास हो सकता है, इसलिए वो थोड़ा बहुत पार्ट इसमें भी चला गया, इसलिए आउटपुट आपको कैसा मिल रहा है, थोड़ा सा फ्लक्चुएटिंग मिल रहा है, हंड्रेड परसेंट आपको डीसी नहीं मिला। तो इसके लिए हम एक और सर्किट यूज़ करते हैं जिसमें हम क्या यूज़ करेंगे, zener diode यूज़ करेंगे। और zener diode एक ऐसा डायोड होता है जिसको वोल्टेज रेगुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब एज ए वोल्टेज रेगुलेटर हम उसको काम में लेते हैं। वोल्टेज रेगुलेटर का मतलब क्या होता है, एक कांस्टेंट वोल्टेज को प्रोड्यूस करने वाला है, एक कांस्टेंट वोल्टेज को आउटपुट में देने वाला डिवाइस। तो वोल्टेज रेगुलेटर की तरह कौन काम करेगा, zener diode. तो अभी आपको क्या समझ में आया कि अगर हम filter circuit यूज करेंगे तो जो आपने रेक्टिफायर का आउटपुट था, जैसे ही filter circuit को दिया तो कैपेसिटर डीसी को पास नहीं होने देता, सिर्फ एसी पास होगा इसमें से, तो डीसी के लिए दूसरा रास्ता उधर से पास होके आएगा, और डीसी अगर इस रेजिस्टेंस में से पास होगा तो इसका आउटपुट आपको डीसी के अकॉर्डिंग कुछ इस टाइप का मिलेगा, ठीक है।